हेलो क्लास टेंथ, देखिए ये हमारा है यूनिट फाइव ग्रीन स्किल्स, ठीक है। और ग्रीन स्किल में कुछ बच्चों को डाउट है, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया। आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए, आराम से देखिए, ठीक। Unit five is divided into three parts, session one, session two and session three. तो आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे सेशन वन का टॉपिक sustainable development, ठीक है। Sustainable development क्या होता है, देखिए सबसे इसका मतलब क्या है और इसको हम पढ़ क्यों रहे हैं। तो आप सभी को पता है कि हम लोग क्या हैं, ह्यूमन बीइंग है, ठीक। और जिसके आजकल क्या हो रहा है कि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जा रही है, है ना। बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन इंक्रीज़ हो रहा है, अर्बनाइजेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, शहरीकरण हो रहा है, ठीक है। लोग जो टेक्निकल रिसोर्सेज हैं उसको बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, ठीक। और यूज़ करने का मतलब ऐसा नहीं लिमिटेड यूज़ नहीं करते हैं, है ना। ये बहुत ज़्यादा एक्सेस में यूज़ हो रहा है, ठीक है। इररिस्पॉन्सिबल हो गए हम लोग नेचुरल रिसोर्सेज के कॉन्टेक्स्ट में लेके या उसको लेके, है ना। मनमाने तरीके से जो भी अ, हमारे आसपास में जो भी रिसोर्स अवेलेबल है उसको क्या कर रहे हैं हम लोग, यूज़ करते जा रहे हैं, ठीक। जिसके कारण से बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो है अकर हो रही हैं, जैसे ग्लोबल वार्मिंग का कंडीशन आ रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, आपका population day by day increase होते जा रहा है। ऐसे हमको बहुत सारे जो है इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स है उसको फेस करना पड़ रहा है, इजंट it. तो यही इसके इसी को ही क्या करते हैं, sustainable development जो टॉपिक है इसी को ही बताता है कि हम लोग जो ह्यूमन बीइंग है या हमारी वजह से जो नेचर है उस पर क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, है ना। डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हम लोग नेचर को क्या कर रहे हैं, बहुत ही आ, क्या बोलना चाहिए, रफली यूज़ कर रहे हैं, समझ जाओ, है ना। उसके जो भी रिसोर्सेज हैं या जो भी चीज़ें हैं उसको हार्ड एंड फास्ट हम लोग यूज़ करते जा रहे हैं, जिसके कारण से नेचर को क्या हो रहा है, प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक। और बहुत सारे जो प्रॉब्लम्स हैं वो अकर होते जा रहे हैं, ठीक है। ग्लोबल वार्मिंग बहुत बड़ा इशू है, आप लोग को पता है। सी लेवल दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, पॉपुलेशन बढ़ते जा रही है, जिसके कारण से पॉल्यूशन बढ़ते जा रहा है। तो ये सभी प्रॉब्लम आ रही है, है ना। तो sustainable development में हम क्या करेंगे, ये ये बताते हैं कि देखो ये सभी हो क्यों रहा है, इसमें हमारी भी गलती नहीं है। कहीं ना कहीं हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग दूसरी कंट्री के लाइफस्टाइल को भी कॉपी करने का कोशिश कर रहे हैं, हम अपनी लाइफस्टाइल को बेटर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, है ना। हम लोग टेक्नोलॉजी के साइड ज़्यादा क्या कर रहे हैं, ध्यान देते जा रहे हैं, है ना। सभी लोग क्या कर रहे हैं, जैसे पहले तो ऐसा कुछ होता नहीं था, जैसे कि एसी फ़ैन ये सब कुछ नहीं होता था, तो उस टाइम क्या होती थी, पॉल्यूशन कम था, हमको आराम कम मिलता था, है ना। हम क्या करते थे, जो भी एफर्ट है या हम लोग बोलना चाहिए मैन पावर पे लोग ज़्यादा बिलीव करते थे। अब क्या हो रहा है, धीरे धीरे टेक्नोलॉजी आ रही है, ठीक है। लोग क्या आ रहे हैं, लेज़ी होते जा रहे हैं। मेरे हिसाब से तो लेज़ी ही हुआ भाई, है ना। पहले क्या होता था, एसी वेसी कुछ था नहीं, घर में नॉर्मली क्या रहता, फ़ैन रहता तो रहता, नहीं तो फिर क्या करते हैं, हवा पानी ऐसे बाहर जाके घूमने के जैसे क्या करते थे, हवा वगैरह लेते थे, ठीक। पर अभी ऐसा नहीं है, लोग क्या करते हैं, फ़ैन आया, फ़ैन से फिर कूलर आया, कूलर से फिर एसी आया, तो जब आप जैसे जैसे आप अपने आप को डेवलप करते जाओगे वैसे वैसे क्या होगा, हर एक चीज़ का दो फैक्ट होता है, क्या, एक तो एडवांटेज होता है, एक तो डिसएडवांटेज होता है, है ना। तो एडवांटेज ये है कि इंसान को क्या बनाया है, वो इंसान को आराम दिया है, तो डिसएडवांटेज भी उसको तो होगा ना भाई, जिसके कारण से क्या हो रहा है, जैसे आपका एसी है, रेफ्रिजरेटर है, इन सभी से क्या हो रहा है, सीएफसी वगैरह भी क्या होता है, निकलता है, जिसके कारण से हमारे इन्वायरमेंट पे इम्पैक्ट डाल रहा है वो, ठीक। तो sustainable development हमको ये बताता है कि हमको क्या करना है, हमको अपने आप का, अपने आप को क्या करना है, मेंटेन करके, तो मतलब हम अपने आप को क्या करेंगे, डेवलप तो करेंगे, पर हमको क्या करना है, जो भी एनवायरनमेंट में जो भी चीज़ें हैं या जो अभी में प्रेजेंट में जो चल रहा है उसको मन माने तरीके से यूज़ नहीं करना है, सही तरीके से और सही मात्रा में यूज़ करना है, ठीक। Without comprising the ability of future generation, हमको ऐसा फ्यूचर जनरेशन के बारे में सोचना है भाई, ऐसा नहीं है कि अभी एट प्रेजेंट आप मनमाने तरीके से जो भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं उसका यूज़ कर रहे हो या किसी भी टेक्नोलॉजी का मनमाने तरीके से यूज़ कर रहे हो और फिर उसका इम्पैक्ट क्या होगा, फ्यूचर जनरेशन पे पड़ेगा, ठीक है। तो हमको ऐसा नहीं करना है। Sustainable development यही बताता है, इसका बहुत ही अच्छा डेफिनेशन है यहाँ पे देखिए, ठीक है। और इसमें जैसे आप पढ़ोगे ना तो आपको समझ में भी आएगा, ठीक है। जैसे क्या है आपका development that meets the need of the present, हमको अपना जो भी नीड है उसको एट प्रेजेंट तो फुलफिल करना ही है, but what without comprising the ability of future generation to meet their own needs. हमको फ्यूचर जनरेशन के बारे में भी सोचना है, है ना, हमको उनके जो भी नीड्स हैं उनसे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, है ना। तो खुद का तो डेवलपमेंट करना है या अभी जो एट प्रेजेंट हमारा जो नीड है उसको तो फुलफिल करना ही है, but without comprising the generation of future generation को विदाउट कंप्राइज करे हुए, ठीक है। तो ये हमारा गोल है sustainable development का, या बोल सकते हैं ये डेफिनेशन है, ठीक है। हमको जो भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं उसको यूज़ करना है पर मनमाने तरीके से नहीं, ठीक है। हमको जो इकोलॉजिकल बैलेंस है उसको क्या करना है, मेंटेन करते हुए आगे क्या करना है, अपने लाइफस्टाइल को या अपने आप को डेवलप करते जाना है, ठीक है। जिसको हिंदी में सतत विकास बोलते हैं ना, कंटिन्यूअस जो प्रोग्रेस करते जाते हैं, ऑब्वियसली प्रोग्रेसिव मैनर में हम लोग चल ही रहे हैं, ठीक है। हम लोग क्या कर रहे हैं, प्रोग्रेस कर ही रहे हैं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, ठीक। अब क्या होता है, sustainable development का गोल क्या है, आ, वो बता दिए है ना। बेसिकली sustainable development होता क्या है, तो देखिए किसी भी चीज़ का गोल अगर हम बात करें, ठीक है, तो sustainability is the goal of sustainable development. Sustainability क्या होती है अब, sustainable development का गोल क्या है, सस्टेनेबिलिटी। सस्टेनेबिलिटी सस्टेनेबिलिटी का मतलब होता है कि जो हमारे इकोनॉमिकल जो मतलब इकोनॉमी है और जो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं या जो इन्वायरमेंट है, उसको क्या करना है, डेवलप करते जाना है, उसको हार्म नहीं करना है, उनको कोई चोट नहीं पहुंचाना है और उन हमारे जो नेचुरल इन्वायरमेंट है उसको क्या करना है, ग्रोथ करना है, ग्रोथ कराना है। या एक सिंपल सा जनरल भाषा में बोला जाए तो हमारे जो भी इन्वायरमेंट है उसको क्या करना है, या जो भी आसपास का वातावरण है, जैसे पर्यावरण बोलते हैं जिसको कॉमन भाषा में, तो हमको क्या करना है, पर्यावरण की सुंदरता को ही बनाए रखना है इन शॉर्ट टर्म, ठीक है। ऐसे ही हमको क्या करना है, साथ में इन्वायरमेंट का भी ध्यान रखना है, इन्वायरमेंट को कोई हार्म ना पहुँचे या उनको कोई तकलीफ़ ना पहुँचे, और साथ में अपना भी क्या करना है, डेवलप करना है। तो साइमल्टेनियसली लेके चलो, अपना भी डेवलपमेंट करो, साथ में इन्वायरमेंट का या नेचुरल जो रिसोर्सेज हैं उसको भी डेवलप कराओ, है ना। ये इसका मेन गोल है। The sustainability is the goal of sustainable development. और सस्टेनेबिलिटी का मतलब क्या होता है, gain the long term stability of the economy and protection of our natural environment. ठीक, हमको अपना क्या करना है, जो नेचुरल इन्वायरमेंट है उसको प्रोटेक्ट करना है, ठीक, while driving the innovation, growth and development at the same time. और अगर ऐसा नहीं है कि हम नेचुरल मतलब नेचर को प्रोटेक्ट कर रहे हैं या एनवायरनमेंट को सेव कर रहे हैं के चक्कर में आप अपने आप का भी डेवलपमेंट ना करो, ऐसा नहीं है। साइमल्टेनियसली डेवलपमेंट करना ही क्या है, सस्टेनेबिलिटी है, ठीक। अब sustainable development का नीड क्या हुआ, तो भाई ऑब्वियसली इसका नीड क्यों होगा, देखिए इसका मेन रीज़न क्या है, नीड क्या है sustainable development का, ये सिर्फ एनवायरनमेंट से रिलेटेड नहीं है ना, ये बाकी चीज़ों से भी रिलेटेड है, जैसे सोशल है, इकोनॉमिकल है, है ना, ये सभी को भी क्या करता है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली इम्पैक्ट डालते हैं। Sustainable development का नीड क्यों हुआ, जैसे कि हम क्या करते हैं, इन्वायरमेंट डिग्रेडेशन को प्रिवेंट करने के लिए, ठीक है, ह्यूमन लाइफ को सेव करने के लिए इसकी ज़रूरत पड़ी, ठीक है, और जो भी आ, मतलब हम लोग जो रिसोर्स यूज़ कर रहे हैं उसका अल्टरनेटिव ऑप्शन भी आ, क्या बोलना चाहिए, सर्च करने के लिए, जैसे आप पढ़े होंगे पहले इन्वायरमेंट वगैरह सब्जेक्ट पढ़े होंगे तो एक होता है रिन्यूएबल रिसोर्स और एक होता है नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज, पढ़े हैं आप लोग। तो इसका मेन मोटो ये भी है कि जो नॉन रिन्यूएबल जो रिसोर्सेज हैं, सॉरी, उसको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में यूज़ करना है, है ना। जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं, जैसे सोलार एनर्जी है वो रिन्यूएबल है, इसमें कुछ मतलब वो नहीं है, ठीक। तो इनको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा देना है बोलना चाहिए, या उनको प्रोत्साहित करना है, है ना, लोगों को एनकरेज करना है कि जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं उसको ज़्यादा यूज़ करें, नॉन रिन्यूएबल को नहीं। जैसे फॉसिल वगैरह शायद नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं, आपको उसको यूज़ नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि नॉन रिन्यूएबल जो रिसोर्सेज हैं वो एक दिन ख़त्म हो सकते हैं, हो सकते हैं कि नहीं। तो हमको उन चीज़ों को ना ध्यान दे के जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं उसको ज़्यादा ध्यान दें, ठीक। वही लिखा है, to regenerate the renewable energy resources and to ensure the environmentally sustainable economical growth. और हमको ये भी इंश्योर करना है कि जो हमारा एनवायरनमेंट है वो क्या है, सस्टेनेबली क्या हो रहा है, ग्रोथ करते जा रहे हैं। सस्टेनेबल का मतलब होता है कंटिन्यूसली या रेगुलरली इन द सेंस, है ना। अगर आप इसको डिक्शनरी में सर्च करोगे तो वही आपको दिखाएगा। तो यही क्या है, इसका मेन मोटो है, ठीक है, कि हमारा जो एनवायरनमेंट है या जो हमारा जो इकोनॉमिकल सोशल किसी भी टाइप का क्या हो, हमारा जो विकास हो वो होते रहे, या हम लोग क्या करें, डेवलपमेंट के साइड आगे बढ़ते रहें या डेवलप होते रहें, सिंपल सी बात, ठीक। पर वही है, बार बार मैं बोल रही हूँ, डेवलपमेंट का कर रहे हो पर इसका मतलब ये नहीं कि आप क्या करो अपने इन्वायरमेंट को या आपके जो भी इकोनॉमिक है उसको, इकोनॉमी बोलते हैं, इन्वायरमेंट को क्या करो, हा, हार्म पहुँचाओ, है ना, वो उसका मोटो नहीं है। अब देखिए डायमेंशन ऑफ sustainable development में क्या है, sustainable development कौन-कौन से डायमेंशन में होना चाहिए, किन किन दिशाओं में हम प्रोग्रेस की बात करेंगे, किन किन जगहों पे हम अपनी प्रोग्रेस की बात करते हैं। सबसे पहला, अपने आप को सोशली डेवलप करना है, ठीक है। दूसरा, अपने आप को इकोनॉमिकली भी आ, मतलब प्रोग्रेस करते जाना है, ठीक। तीसरा, हमारे जो नेचुरल नेचर जो रिलेटेड है या इन्वायरमेंटल जो रिलेटेड है या जो इकोलॉजिकल है उसको भी क्या करना है, डेवलप करना है, ठीक। और लास्ट है आपका पॉलिटिकल या गवर्नमेंट के सेक्टर से भी क्या करना है, डेवलपमेंट होना चाहिए। तो ये चार आ, मतलब क्या बनना चाहिए, डायमेंशंस हैं या चार चीज़ों में ही हमको क्या करना है, प्रोग्रेस करते जाना है, social, economical, environmental and political और गवर्नमेंट सेक्टर्स के, ठीक। तो ये हमारे चार क्या हैं, डायमेंशन है, ठीक है। आप फिर ये जो पॉइंट्स दिए हैं उसको आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। अब कैसे करेंगे, the concept of the sustainable development is based on the following principle. ये जो कंसेप्ट है वो किस प्रिंसिपल पे है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, integration of environment and economic decision. Obviously जो भी डिसीजन है या जो भी चीज़ें हैं वो इंटीग्रेट होनी चाहिए, सभी का राय उसमें होना चाहिए और वेलफेयर के लिए होना चाहिए लोगों का, साथ में आपके इन्वायरमेंट के वेलफेयर में होना चाहिए, ठीक। आपका वेस्ट मिनिमाइजेशन कैसे करना है ये सभी होना चाहिए, कंजर्वेशन होना चाहिए, अफॉरेस्टेशन हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है, या मिनिमाइजिंग मिनिमाइजेशन ऑफ डिफॉरेस्टेशन ऐसा लिख सकते हैं। कुछ पॉइंट्स आप अपने मन से भी लिख सकते हो, है ना, it's quite simple. और इसमें लिखा है जैसे enhancement of productivity, capability, equality of nature and human life, इसको क्या करना है, एनहेंस करना है, बढ़ावा देना है, ज़्यादा मतलब इंक्रीज़ करने के सेंस में होता है enhancement. Shared responsibility and accountability and decision making, ठीक है। शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब ये है कि जैसे कुछ डिसीजन होता है, है ना, या कुछ चीज़ें होती है तो उसमें ऐसा नहीं होना चाहिए किसी एक का एक अधिकार नहीं होना चाहिए, लोग लोगों से राय लो या आ, मतलब एक, एक ऑर्गेनाइजेशन जैसे कि ऑर्गेनाइजेशन कुछ चीज़ें क्या करती है डिसीजन देती है तो बहुत ज़्यादा पावरफुल होते हैं ना? तो वैसे शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए है ना? या आप सेक्टर्स वाइज क्या करो रिस्पॉन्सिबिलिटी डिस्ट्रीब्यूट करके उसमें फोकस करो ठीक है? प्रिवेंशन अब किस किस चीज़ को प्रिवेंट करेंगे तो जो अननेसेसरी चीज़ें हैं जो इन्वायरमेंट को हार्श पहुंचाती है या हार्म करती है उसको प्रिवेंट करना है। तो ऐसी ही कुछ चीज़ें हैं जिसको इसी प्रिंसिपल पे ये काम करती है sustainable development. ठीक, अब पिलार्स की बात करें तो तीन पिलार होते हैं, एक होता है सोशल, दूसरा इन्वायरमेंटल और तीसरा इकोनॉमिकल। ठीक, इसमें भी मेरे ख्याल से बताना नहीं पड़ेगा। सोशल में क्या होगा, वर्कर्स हेल्थ एंड सेफ्टी। ठीक है, अब भाई सोशल अगर आप कुछ डेवलपमेंट करोगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, सोशल मतलब चार लोगों के बीच की बात है। ठीक है, तो जैसे पहला लिखा है इसमें वर्कर्स हेल्थ एंड सेफ्टी है ना, it involves the workers health and safety can be enhanced and ensure through the sustainable method. ठीक है, जैसे आप सोशल या ग्रुप लेवल पे अगर आप डेवलपमेंट कर रहे हो तो साथ में आपके ग्रुप में जितने भी हैं वर्कर्स हैं या है जो बाकी लोग हैं उनका भी साथ में क्या करना होना चाहिए, डेवलपमेंट होना चाहिए, उनके हेल्थ को या उनकी सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए। ठीक है, तो देखिए सोशल पिलार, पिलार मतलब क्या होता है, हमको किस किस एरिया पे हमको मतलब आगे बढ़ने का है। जैसे सोशल लेवल पे हमको आगे बढ़ना है ना, खुद के साथ, खुद का खुद डेवलप करने के साथ साथ हमारे साथ जो भी इंसान है या जो लोग आपसे जुड़े हुए हैं उनका भी क्या करना है, इकोनॉमिकली या हेल्थ वाइज क्या करना है, उनको भी डेवलप करना है, उनकी लाइफ को भी, लाइफ स्टाइल को भी चेंज करने की कोशिश करना है। ठीक है, जो भी बेनिफिट्स हैं या जो भी चीज़ें हैं उनको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना है इन the sense, है ना। अब ऐसा नहीं भाई कि आप ओनर हो तो आप अपना बेनिफिट उनमें बांट दोगे, ऐसा इस सेंस में नहीं है। बेनिफिट डिस्ट्रीब्यूट करने का मतलब है कि आप उनका भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्या करो, डेवलपमेंट करो। ठीक है, अब इन्वायरमेंटल इशू में क्या, इन्वायरमेंटल इशू में क्या कर सकते हैं हम, जो है इन्वायरमेंट को आ, मतलब कैसे सस्टेन कर सकते हैं, कैसे आ, उनकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सकते हैं, कैसे करेंगे। एक तो रिड्यूस्ड वेस्ट जनरेशन है, है ना, या जो भी वेस्ट मटेरियल उनको निकले उसको प्रॉपरली क्या करना, डिकम्पोज करना, या जो भी मेथड्स होते हैं डिकम्पोजिशन के उन सबको ट्राई करना, ठीक, उन उसको इम्प्लीमेंट करना, ट्राई करना it's not the good word for this here, implement करना बेसिकली, है ना। और जो भी इम्पैक्ट पड़ते हैं, जैसे reduce the impact on the human health लिखा है, ह्यूमन हेल्थ में कैसे इम्पैक्ट पड़ता है, it ensure that overall impact on the human health should not be negative. तो आप जो भी एक्टिविटी करें जिसमें आपका इन्वायरमेंट इन्वॉल्व हो, आप ये ध्यान रखें कि उसका ह्यूमंस पे साथ में जो एनवायरनमेंट पे कोई नेगेटिव इम्पैक्ट ना पड़े, है ना। Use of renewable raw materials, elimination of the toxic substance, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको आप क्या कर सकते हो, सिंपल सा इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। ठीक, now the economy की इशू अगर बात करें, है ना, फाइनेंशियली अगर हम बात करें तो कैसे ग्रोथ करेंगे, तो जैसे कि आप इंटरप्रेन्योरशिप वाले मेथड में पढ़े होगे कि एक पर्सन जो है या एक इंटरप्रेन्योर क्या करता है, अपने साथ साथ बाकी लोगों को भी क्या करता है, एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कराता है, है ना। तो वैसे इकोनॉमिक सेक्टर में क्या करेंगे हम, न्यू मार्केट क्रिएट कर सकते हैं, opportunity for the sale growth, है ना, बहुत सारी अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करा सकते हैं, कॉस्ट रिड्यूस कर सकते हैं, रॉ मटेरियल्स का जो इन जैसे आप जो भी कॉस्ट जिस चीज़ को हम खरीद रहे हैं ना उसका कॉस्ट को आप क्या कर सकते हो, रिड्यूस कर सकते हो। कॉस्ट कैसे रिड्यूस होगा, अगर लोकल मटेरियल यूज़ करें तो ऑब्वियसली कॉस्ट रिड्यूस हो जाएगा, होगा कि नहीं, ठीक। अब जैसे लिखा है क्रिएशन ऑफ एडिशनल वैल्यूज़, इसमें क्या होगा, इसमें क्या होगा आपको खुद को पढ़ना है। इंक्लूजन ऑफ एनवायरमेंटल प्रैक्टिस, इसको भी खुद से करना है। तो ये डायरेक्टली एंड डायरेक्टली मतलब हमको क्या करना है, अ, मतलब इस इस लेवल पे हमको क्या करना है, बेसिकली डेवलपमेंट करना है। ये होता है पिलार्स ना, पिलार मतलब खंभा समझते हो ना, जो मेन कॉलम होता है वो। अब ये इंपॉर्टेंट है sustainable development के गोल्स क्या क्या हैं, तो सेवनटीन गोल दिए हैं, है ना। जैसे हमको डेवलपमेंट, जैसे भारत सरकार भी चला रही है ना sustainable development का प्रोसेस भारत सरकार भी चला रही है, है ना, कि गरीबी नहीं होना चाहिए, नो पॉवर्टी, है ना, गुड हेल्थ, लोगों को अच्छा हेल्थ मिले, वेलबींग, जेंडर इक्वालिटी को ख़त्म करना है बेसिकली, है ना, जेंडर इक्वालिटी होना चाहिए, सॉरी, मतलब गर्ल्स और <laughs> बॉयज़ में कोई आ, क्या बोलना चाहिए, डिफरेंस या पार्शियलिटी नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे ही आपको सत सत्रह जो हैं, सेवनटीन जो हैं गोल्स दिए हैं, ठीक है। ज़ीरो हंगर, कोई भूख से मरेगा नहीं, सबको एजुकेशन मिलना चाहिए। इसमें से कुछ चीज़ें तो बेटा फुलफ़िल भी हो गई हैं, बहुत हद तक फुलफ़िल हुए। पहले तो बताओ कितना लोग खाने के लिए तरसते थे, बोलते थे, है ना, पहले के ज़माने में। अभी तो जैसे जिनका बीपीएल कार्ड समझते हो ना, बिलो जो पॉवर्टी लेवल पे आते हैं ना, उनको बीपीएल कार्ड से क्या होता है, एटलीस्ट लोगों को फ्री में चावल तो मिल रहा है, मिल रहा है कि नहीं। भले इंसान को बाकी चीज़ रहे चाहे मत रहे, खाने पीने के लिए एटलीस्ट होना चाहिए। पहले तो बहुत भूखा मरते थे लोग और बहुत प्रॉब्लम होती थी बोलते हैं, पर अभी ऐसा कुछ नहीं है। लोगों के पास चावल है, सफिशेंट मात्रा में चावल है और उनको चावल बीपीएल कार्ड से प्रोवाइड किया जा रहा है, एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड किया जा रहा था। आप लोग मनरेगा वगैरह का नाम सुने होंगे, पहले मनरेगा चलता था, शायद अभी भी है। स्कीम्स पढ़े होंगे आप, सोशल साइंस में पढ़े होंगे, मनरेगा स्कीम क्या होता है, कितने दिन में होता है, कितने दिन का वर्क मिलता है। तो ये सभी चीज़ें जो है ये गोल्स हैं, sustainable development के गोल्स हैं। ये बहुत अच्छा यूनिट है, मतलब ये आपको आ, क्या बोलना चाहिए, बहुत नई नई चीज़ के बारे में बताएगा। And even it's very new for me also, है ना। मैंने ये चैप्टर आपके पहले से कभी पढ़ा ही नहीं था, पिछली बार भी ये नहीं था और इस बार भी ये है, मतलब ये पहली बार है, तो ये very new for me also, है ना। तो आप इसके मैं आपको पढ़ाने के साथ साथ मैं खुद भी सीख रही हूँ कि ये सब चीज़ होता क्या है, है ना। बहुत इंटरेस्टिंग है ये।
ठीक, क्लाइमेट एक्शन है, ये सभी ये सभी गोल्स हैं ना, लोगों को साफ़ सुथरा पानी मिलना चाहिए, ख-, मतलब खाना पीना और एजुकेशन होना चाहिए, है ना, लोगों का इकोनॉमिकल ग्रोथ होना चाहिए लोगों का। तो ये जो सत्रह गोल्स हैं उसको आपको समझना है, ठीक है। ये पी पी करके आपको दिया भी है कुछ कुछ चीज़ें, ये लोग लोगो है, है ना, ये क्या बोलना चाहिए, जो गोल्स हैं उसके लोगो हैं, sustainable development गोल्स के लोगो हैं, ठीक। जैसे कि मैंने बताया कि sustainable development को इम्प्लीमेंट करने के लिए बहुत सारे आ, मतलब स्टेप्स लिए जा रहे हैं इंडिया के साथ भी और बाकी लोग भी। जैसे आपका बहुत इंपॉर्टेंट और फेमस प्रोग्राम चल रहा है, स्वच्छ भारत अभियान चल रहा है, आप सभी को पता है, मेक इन इंडिया चल रहा है, स्किल इंडिया चल रहा है, ये सभी उसी के ही पार्ट हैं। आप लोग सुने हो कि नहीं? स्वच्छ भारत अभियान तो सभी लोग जानते हैं, मेक इन इंडिया भी सब लोग जानते हैं, ठीक। एक मूवी भी आई थी मेक इन इंडिया के नाम से, वरुण धवन की मूवी थी शायद, ऐसा कुछ था, है ना। अभी तो मेरे को तुरंत ऐसा कुछ याद नहीं आ रहा है, पर ऐसा कुछ था। स्किल इंडिया करके प्रोग्राम चला है, digital India one of the best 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 example of the sustainable development. लोग को पहले फ़ोन ऑपरेट करने नहीं आता था, अब लोग फ़ोन से कितना कुछ नहीं करते, फ़ोन पे, गूगल पे, each and everything, I think हर एक काम जो है आपके फ़ोन से हो रहा है, ठीक। लोगों को जो मतलब ग्राउंड लेवल पे जो लोग हैं उनको पूरे फ़ोन से, उनको पूरी टेक्नोलॉजी से जोड़ा जा रहा है, है ना। तो this is what, ये सभी क्या है, मतलब this all are steps of sustainable development. ये जो sustainable development है उसी के स्टेप्स हैं, उन्हीं का uh, मतलब जो इंडिया है या जो बाकी जो कंट्रीज़ हैं वो भी क्या कर रहे हैं, डेवलपमेंट के साइड क्या कर रहे हैं, ग्रोथ कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा यूनिट सेशन वन था। फिर हम लोग देखेंगे सेशन टू में challenges in the sustainable development, जिसको मैं नेक्स्ट वीडियो में क्या करूँगी, बताऊँगी, है ना। अगर आपको और कुछ समझ नहीं आए तो आप फिर से मुझे बताइए, है ना, मैं इसका और बेस्ट आपको प्रोवाइड कराने की कोशिश करूँगी अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो। ओके।